हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं कि अच्छे होंगे। आज हम तालाब के कुछ छोटी छोटी बातों को बताएँगे, जो कि कभी कभी ये बहुत बड़ा रूप ले लेता है। जैसे कि ये देखिए मेरा तालाब है, इसमें अभी पानी बहुत कम हो गया। इस कारण जैसे पानी कम हो गया, अभी यहाँ बिहार का सीतामढ़ी ज़िला का टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है। अगर पानी गर्म होता है तो इससे मछली मतलब ऊपर आएगी, सांस लेने में कठिनाई होगी और मतलब मछली मर भी सकती है, बहुत सारा दिक्कत हो सकती है, मछली का डाइजेस्ट ख़राब हो सकता है। इसलिए जितना जल्द हो सके आप लोग तालाब में पानी ज़्यादा जितना हो सके ज़्यादा मात्रा में रखें। और जैसे हम लोग इसमें बच्चा डाल के इसमें छोड़ देते हैं, जल्दी हार्वेस्टिंग टाइप से या जाल नहीं चला पाते हैं, तो आप लोग से अनुरोध है जैसे जाल नहीं चलाते हैं तो उसमें आप लोग जैसे जानवर वगैरह को नहाए या दो चार बच्चे को प्रत्येक दिन नहाए, ताकि इससे जानवर का और नहाए और आदमी भी नहाए, इससे मछली का मतलब रनिंग अच्छा होता है। इससे उसका जब उसको परेशान करेंगे तो उसका डाइजेस्ट अच्छा होता है, डाइजेस्ट अच्छा होगा तो वो आपको मछली ग्रोथ में अच्छा आएगा। कोई भी आदमी जैसे खाता है, अगर वो बैठा रहता है तो उसका तबीयत ख़राब हो जाता है, और जो खा रहा है, काम कर रहा है, जो भी चीज़ कर रहा है तो उनका अच्छा होता है और डाइजेस्ट अच्छा होता है, हेल्थ अच्छा रहता है। तो आप लोग इस चीज़ को गौर करें, इग्नोर नहीं करें, ताकि मछली का जितना जल्द हो सके साइज में आएगी, उसका हेल्थ सही रहेगा तो वेट गेन अच्छा करेगा। और हम लोग यहाँ पे सब्जी का भी ये किए हैं, इधर हो गया सहजन हो गया जिसको मोरिंगा भी बोलते हैं, और बहुत सारे जैसे पौधे भी लगाए हैं। जैसे इधर देखिए मैं आपको दिखाना चाह रहा हूँ, धीरे धीरे करके मैं इस पे केला का भी ये लगा रहा हूँ। इधर देखिए मोरिंगा का पूरा मैं ये लगाया हूँ और आपको दिखाना चाह रहा हूँ। इस आर्ट पे देखिए मैं धीरे धीरे पूरे आर्ट पे मैं केला का पौधा लगाऊंगा, ताकि उससे हमें फल भी मिल सके और जो भी उसका पत्ता है उसको हार्वेस्टिंग करके मैं मछली को खिला सकूँ। ये समझ लीजिए कि एक काम से हम बहुत सारे फ़ायदे ले सकते हैं, एक चीज़ लगाने से बहुत सारे फ़ायदे ले सकते हैं। तो ये चीज़ ध्यान दे, तालाब में जितना हो सके अभी इस सीज़न में ज़्यादा पानी घटता है, तो आप लोग जितना हो सके पानी का लेवल अच्छा रखें ताकि मछली का ग्रोथ अच्छा हो, पानी गर्म नहीं हो ताकि कोई मछली का नुकसान पहुंच सके। और जितना हो सके अभी थोड़ा ओटू वगैरह या कुछ एंटीबायोटिक चलाए या कुछ ऐसा जो कि मछली अच्छा से भोजन पाचन कर सके, इस टाइप से आप लोग ध्यान दें। हम आप लोग को सामने ये चीज़ बता रहे हैं, इस चीज़ को नज़रअंदाज नहीं करें। और इसी से समेकित इसी तरह का अगर वीडियो आप देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएँ, ताकि जो भी नोटिफिकेशन आए आप लोग को, जो भी मेरा वीडियो है आप लोग तक पहुँच सके। हम लोग इसमें थोड़ा अभी हमारे पास बोर्डिंग का कमी है, इलेक्ट्रिसिटी तो मैंने यहाँ पे लगवा दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। कुछ ही देरों में मैं यहाँ बोर्डिंग करवाऊँगा। इसके बाद इसमें अब की लेट नहीं करना का चाहिए, बहुत जल्दी इसमें पानी छोड़ना चाहिए, क्योंकि इस पोखर में आप लोग देख सकते हैं पानी का लेवल बहुत नीचा चला गया। हो सकता है मच्छ गर्म पानी हो जाए, मछली मर सकता है, कुछ भी हो सकता है। तो इसीलिए जो भी फार्मिंग कर रहे हैं, चाहे वो किसी चीज़ का हो, प्रॉपर व्यवस्था रखे, प्रॉपर काम करे, अच्छी तरह से काम करे। कोई भी काम करने से पहले ट्रेनिंग ले, उसका विशेषज्ञ से बात करे और यूट्यूब का सहारा ले, इसके बाद ही कोई ऐसा करे जा कि हमें कम समय में अच्छा मुनाफा हो। कोई भी काम करे उसे हमें लॉस नहीं हो पाए। ये देखिए एक और, जैसे मैंने इस आँट पे सब्जी भी रोपा हूँ, तो ये अभी घिवरा दिखा रहा हूँ, इसका फल भी मतलब आता है, सब्जी उग रहा है। और मैंने परोर भी लगाया, वो आपको दिखा रहा हूँ। ये देखिए आपको दिखा रहे हैं, इधर से देखिए हम मेरे मतलब तालाब का कितना पानी लेवल गिर गया। हालांकि अभी तक मछली का कोई हानिकारक नहीं है, लेकिन अब इसमें पानी डालना बहुत ज़रूरी हो गया है, नहीं तो मछली को हानि पहुंच सकता है। क्यों इधर देखिए, इधर मैं से सब्जी का भी आँट पे लगाया हूँ, जो कि सब्जी अभी दे रही है। बैगन हो गया, इधर परवल हो गया, ये देखिए परवल हो गया, और आपको दिखाना चाह रहा हूँ। और देखिए इधर सभी जितने भी हम यहाँ पे लगाए हैं सभी मतलब ये सब्जी दे रहा है। ये देखिए सब्जी इधर, इधर केले का है, इधर ये बैगन है। और हम इधर लहरी भी लगाए थे, जो कि लहरी भी हमें अच्छा फसल दे के गया है। चलिए ऐसा ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.